हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Sangeeta. Welcome to my kitchen cook with Sangeeta. आज हम बनाएँगे मसालेदार चटपटी टेस्टी सब्ज़ी जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। tori ki sabzi, मसालेदार चटपटी tori ki sabzi आज एकदम नए स्टाइल में। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आधा किलो तोरी को छील के हमने काट लिया है गोल गोल। तीन मीडियम साइज़ के टमाटर जिनको हमने पीस लिया है, दो मीडियम साइज़ की प्याज जिनको हमने ग्रेट कर लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया, छः सात हरी मिर्च बारीक कटी हुई और पाँच छः लहसुन की कलियाँ। ये हमने कुछ साबुत मसाले लिए हैं, आधा चम्मच जीरा, दो तीन लौंग, पाँच छः काली मिर्च, एक तेज पत्ता और बड़ी इलायची। एक कढ़ाई लें, उसमें एक बड़े चम्मच रिफाइंड डालें, आप चाहें तो सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं और इसको गर्म कर लें। तेल हमारा गर्म हो चुका है, अब इसमें हम साबुत मसाले डालेंगे और इनको हल्का सा भून लेंगे। साबुत मसाला हमारा भुन चुका है, अब इसमें हम प्याज डालेंगे। प्याज डाल के इसको मिक्स कर दें। इसको मिक्स करने के बाद इसमें हम लहसुन डाल देंगे, जो हमने कूट लिया है। आप चाहे तो उसका पेस्ट भी बना के डाल सकते हैं। लहसुन डाल के इसको अच्छे से हम भुनेंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन करना है। ये प्याज हमारा हल्का सा ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम कुटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। आप चाहे तो हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब हरी मिर्च को भी इसके साथ हम भुनेंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन करना है तो इसको एक दो मिनट तक और भुनें। प्याज हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर। लाल मिर्ची पाउडर देख के डालें क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली है तो उसके अकॉर्डिंग डालें। आधा चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें और इनको हल्का सा भून लें। अब हम इसमें पिसे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लें। इसको इस टाइप से अच्छे से मिक्स कर लें। टमाटर को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, जैसे आप खाना पसंद करते हैं। नमक डाल के इसको अच्छे से भून लें जब तक कि मसाला अच्छे से तेल ना छोड़ दे। मसाला हमारा भुन चुका है, मसाले ने तेल छोड़ दिया है। अब इसमें हम डालेंगे तोरी। तोरी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर दें और इसको दो तीन मिनट तक ऐसे ही भूनें जिससे कि मसाला तोरी में अच्छे से लग जाए। तोरी को मिक्स करके इसको दो तीन मिनट तक भूनें, इसको चलाते हुए भूनें, नहीं तो हमारे मसाला कढ़ाई में लग जाएगा। इसलिए हमें इसे कंटिन्यू चलाते हुए भूनना है। इसको दो तीन मिनट तक ऐसे ही भून लें।
ये देखिए, तोरी को भूनते हुए दो तीन मिनट हो चुके हैं। तोरी ने अच्छे से तेल छोड़ दिया है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। हम इसमें एक कप पानी डाल रहे हैं। पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दें और इसको ढक कर पकने दें सिम गैस पर और बीच में एक बार चेक कर लें। एक बार हम तोरी चेक कर लेते हैं कि तोरी गल चुकी है या नहीं। पहले इसको मिक्स कर दें। एक बार इसको चला दें अच्छे से। अभी हमारी तोरी गली नहीं है, इसको हम फिर से ढककर पाँच सात मिनट के लिए पकाएँगे जिससे कि हमारी तोरी अच्छे से गल जाए। इसको हम फिर से ढक देंगे। हम चेक कर लेते हैं कि सब्ज़ी बन चुकी है या नहीं। वाह, कलर तो देखिए कितना अच्छा आया है सब्ज़ी का। एकदम मसालेदार चटपटी सब्ज़ी लग रही है देखने में। इसको अच्छे से मिक्स कर दें और तोरी चेक कर लें कि गल चुकी है या नहीं। तोरी हमारी गल चुकी है। अब इसको एक मिनट तक ऐसे ही खुला पका लें। उसके बाद धनिया डालें। धनिया डाल के हमने मिक्स कर दिया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये हमारी मसालेदार चटपटी tori ki sabzi बनके तैयार है। इसके ऊपर मैंने एक चम्मच देसी घी डाला है, जिससे कि हमारी सब्ज़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाए। आप चाहे तो इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you for watching my video. Bye bye.